सर्दियों में खाने का मज़ा ही कुछ और है आप अच्छे चडिस इसी सर्दियों में बना के खा सकते हो और सारी चीजे खाने में बहुत ही परसंद आती है तो आज में लेकि आए हूं आप सबके साथ आलू मटर की सबजी चूरा जो इस सर्दी में की मौसम में सबके हां ज् सुबह न बन जारा तो अगर सुबह नहीं बना तो दोपहर को लंच में बन जाता हूं तो आज मैं लेक्पै क्या हैं आलू मटर की रेचिप आप एक साथ जो यह आ आलो को अच्छे से फ्राई कर ली हूँ और इसके बाद में डाली हूँ इसमें नमक डालने बाद कटी हुई टमाटर और जो आपकी किचन में डेली का मसाला पड़ता है और डाली हूँ मैं धनिया जीरा मिर्चा पाउडर और आप 15-20 मिनट में आलो मटर की सबजी के साथ रेडी हो जाता है आप खाने में या लंच में कभी भी कुछ भी बनाई है तो आलो मटर की सबजी नहीं नहीं आलो के साथ बहुत ही अच्छी लगती है और बहुत ही खाने में टेस्टी लगती हैं और इसके साथ तो इसके लिए सर्दियों की मौसम में खाने का मजा ही कुछ और है तो इसके उपर मैं डालूंगी मटर और मटर की सबजी तो मतलब बहुत ही अच्छी लग रही इस समय क्योंकि नई आलू नई मटर और आप मटर की पूरी बनाईए सबजी बनाईए पोहा बनाईए कुछ भी ब सब्सक्राइब मगर खाने में तो बहुत ही अच्छा लगता है तो आज मैं बनाई हूं आलू मटर की सबजी और उपर से मैं क्यों धनिया के साथ गानिस और आईए अप लेट लगाते हैं अपने लिए मैं तो बना ली आप भी बनाएए जरूर